तो दोस्तों gk से बहुत ही उपयोगी टॉपिक आज इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए, पृथ्वी एक परिचय। इससे जितने भी रिलेटेड जो क्वेश्चन रहते हैं दोस्तों, पृथ्वी एक परिचय, ठीक है, आज तक जितने भी एग्जाम हुए हैं उनमें जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को मिलेंगे। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन दोस्तों इसमें आप सभी के लिए लाए गए हैं, बहुविकल्पी टाइप यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ऑप्शंस आपको उनके सामने मिलेंगे। बस आपको दोस्तों ये जो क्विज दिख जा रही है ये आपको एक दो बार सॉल्व कर लेनी है। आपका जो पृथ्वी एक परिचय टॉपिक है ना, इससे कभी कोई प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। तो मैं आप सभी को बता दूं, यदि आपको ये पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वहां पर मैं आप सभी को बहुत बहुत अच्छे अच्छे टेस्ट देता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। सबसे पहला देखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन है पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि आप लोग भी आंसर कर पाएँ। तो पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपका बारह सात सौ छप्पन किलोमीटर, यानी कि ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। तो पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है, बारह सात सौ छप्पन। अगर आपसे पूछा जाए ध्रुवीय व्यास कितना है तो वो है बारह सात सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। अगर आपसे ये पूछे पृथ्वी तथा मतलब पृथ्वी का ध्रुवीय तथा विषुवतीय व्यास, इन दोनों का अंतर कितना है, तो वो है दोस्तों बयालीस किलोमीटर। देख लीजिएगा दोनों का अंतर कितना बैठ रहा है, बयालीस किलोमीटर। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है। अभी मैंने आपको बताया था बारह सात सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। तो ध्रुवीय व्यास कितना, बारह सात सौ चौदह, विषुवतीय व्यास कितना, बारह सात सौ छप्पन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास तथा विषुवतीय व्यास जो है दोस्तों, यानी जो ध्रुवीय व्यास है विषुवतीय व्यास से कितना कम है, यानी इन दोनों का अंतर कितना है, तो अभी मैंने बताया था आपको बयालीस किलोमीटर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, पृथ्वी पर जल का भाग कितना है, जल का भाग कितना है पृथ्वी पर, ठीक है, यानी पृथ्वी पर कितने प्रतिशत भूभाग पर जल है, तो याद रखिएगा इकहत्तर परसेंट, यानी इकहत्तर परसेंट पर लगभग दो परसेंट पीने योग्य पानी है इसमें, ठीक है। बाद बाकी सब समुद्र और ये खारा पानी ऐसे घिरे हुए हैं। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है, बहुत ही उपयोगी क्वेश्चन है। पृथ्वी का औसतन या फिर औसत घनत्व कितना है, तो 5.5 ग्राम सेंटीमीटर, यानी 5.5 ग्राम प्रति सेंटीमीटर पृथ्वी का औसत घनत्व है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, पृथ्वी गति करती है, यानी जो पृथ्वी है वो किस साइड से किस साइड की तरफ गति करती है, तो आप लोग भी कमेंट करके बताएं जो जो आपको क्वेश्चन याद हो। तो पृथ्वी गति करती है दोस्तों पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है, यानी पश्चिम दिशा से पूर्व की ओर गति करती है।
अगला क्वेश्चन, पृथ्वी के घूर्णन के कारण क्या होते हैं? ठीक है, घूर्णन के कारण क्या होता है? आप सभी को पता है जो पृथ्वी के घूर्णन के कारण दिन रात होते हैं। ठीक है, तो दिन रात किसके कारण? पृथ्वी के घूर्णन के कारण। और पृथ्वी की जो मतलब जो पृथ्वी का दोस्तों परिक्रमण है इसके कारण क्या होता है? तो पृथ्वी के परिक्रमण के कारण दोस्तों ऋतु परिवर्तन होता है। ठीक है, घूर्णन के कारण दिन रात, और पृथ्वी के घूर्णन के कारण दिन रात हो गई, और पृथ्वी का जो ऋतु परिवर्तन होता है वो परिक्रमण के कारण होता है। अगला देखिएगा, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है तो ये घूमना जो है वो क्या कहलाता है? याद रखिएगा दोस्तों, ये घूर्णन कहलाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री देशांतर घूम जाती है? इंपॉर्टेंट है, एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री देशांतर घूम जाती है? तो पंद्रह डिग्री देशांतर घूम जाती है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है? ठीक है, तो याद रखिएगा पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है? तेईस सही एक बट्टे दो डिग्री। ठीक है, यानी साढ़े तेईस डिग्री बोल सकते हैं, तेईस सही एक बट्टे दो डिग्री। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पृथ्वी की भूपटी यानी कि क्रस्ट में प्रचुर मात्रा में सबसे ज़्यादा जो तत्व पाया जाता है वो कौन सा तत्व पाया जाता है? तो याद रखिएगा वो पाया जाता है ऑक्सीजन, लगभग 46.80%। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा तत्व पाया जाता है प्रचुर मात्रा में, वो पाया जाता है ऑक्सीजन। अगला देखिएगा, पृथ्वी गोल है यह किसने कहा था? ठीक है, बहुत ही उपयोगी क्वेश्चन है। पृथ्वी गोल है ये किसने कहा था? तो याद रखिएगा दोस्तों ये कहा था पाइथागोरस ने, यानी ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह के नीचे द्रवीभूत सेल को क्या कहते हैं? ठीक है, पृथ्वी की सतह के नीचे द्रवीभूत तत्व मतलब जो सेल है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं दोस्तों मैग्मा, और मैग्मा को ही क्या कहते हैं? लावा, यानी कि उपरोक्त दोनों बिल्कुल इसका सही ऑप्शन रहेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य अधिकतम, तो अधिकतम दूरी दोस्तों देखिएगा कब होती है? चार जुलाई को। देखिए अधिकतम यानी दूर वाली बात होगी तो चार जुलाई दूर आता है, और निकटतम की बात करें तो तीन जनवरी पहले आ जाता है। ठीक है, तो ऐसे आप लोग ट्रिक से याद रख लीजिएगा। अगला, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य निकटतम दूरी कब होती है? तो तीन जनवरी को, और दूर कब होती है? चार जुलाई को। अगला, उपसौरिक तथा अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो उपसौरिक तथा अपसौरिक को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा है दोस्तों उन्हें क्या कहते हैं हम? उसे कहते हैं एपसाइड रेखा। ठीक है, एपसाइड रेखा जो आप जान लीजिए चार जुलाई को जो पृथ्वी और सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी होती है इसे अपसौर के नाम से जानते हैं। ठीक है, और तीन जनवरी को जो पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य निकटतम दूरी होती है उसे उपसौर के नाम से जानते हैं। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का घनत्व है। ठीक है, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का घनत्व कितना? एक बट्टे इक्यासी, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, एक बट्टे इक्यासी है।
अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी का सबसे बड़ा हिमखंड है, तो पृथ्वी का सबसे बड़ा हिमखंड कौन सा है? तो याद रखिएगा वो है अंटार्कटिका, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। ये दोनों एक सही ऑप्शन है, ठीक है, तो दोनों ही इसमें सही रहेंगे। पृथ्वी का सबसे बड़ा हिमखंड कौन सा है? अंटार्कटिका। अगला देखिएगा ट्वेंटी नंबर, पृथ्वी की आंतरिक संरचना बनी है, ठीक है, तो पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है वो किस किस से बनी है? तो देखिएगा सियोल, सीमा, क्रोड। देखिए क्रोड को एक और नाम से भी जानते हैं, नीफे के, ठीक है, क्रोड के लिए क्या कहते हैं? नीफे भी कहते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा पृथ्वी की आंतरिक संरचना सियोल, सीमा और क्रोड से बनी, यानी कि उपरोक्त सभी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत है, तो पृथ्वी की सबसे भीतरी परत कौन सी है? तो याद रखिएगा सबसे भीतरी परत है दोस्तों क्रोड, यानी कि नीफे, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्रोड बना है, जो क्रोड है दोस्तों ये किससे बना है, यानी नीफे किससे बना है? तो क्रोड बना है लोहा तथा निकिल से, यानी कि बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, सियाल बना है, तो सियाल किस किस से बना है दोस्तों? याद रखिएगा सियाल बना है सिलिकॉन तथा एल्यूमिनियम से, यानी कि ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, सीमा बना है, सियोल सीमा क्रोड है ना, तो सीमा किस किस से बना है? सिलिकॉन तथा मैग्नीशियम से, ठीक है, तो सीमा यानी मैग्नीशियम। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व क्या कहते हैं, या फिर पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा ज्वालामुखी को पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की बाह्य भित्ति, ठीक है, का ऊपरी भाग क्या कहलाता है? पृथ्वी की बाह्य भित्ति का ऊपरी भाग क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है स्थेनोस्फीयर, ठीक है, स्थेनोस्फीयर, यानी कि ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर सबसे लंबा दिन कब होता है? ठीक है भाई, पृथ्वी पर सबसे लंबा दिन कब होता है? 21 जून को, कहाँ? उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में। और 22 दिसंबर को कब होता है दोस्तों? ठीक है, यानी जो 22 दिसंबर को होता है वो होता है दक्षिणी गोलार्ध में। तो दो बार होता है दक्षिणी गोलार्ध में 22 दिसंबर को सबसे लंबा दिन, और उत्तरी गोलार्ध में, क्योंकि हम तो उत्तरी गोलार्ध में हैं, तो 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। और वहीं बात करें 22 दिसंबर की, तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर सबसे छोटा दिन कब होता है? तो पृथ्वी पर सबसे छोटा दिन कब होता है? याद रखिएगा 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन उत्तरी गोलार्ध में होता है, और 21 जून को सबसे छोटा दिन दक्षिणी गोलार्ध में होता है। ये एक दूसरे के उल्टे होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं तो कब? देखिएगा 21 मार्च मार्च और 23 सितंबर, ठीक है, 21 मार्च और 23 सितंबर ये दोनों दिन ऐसे होते हैं जहां दिन और रात बराबर की कैटेगरी में आते हैं। अगला देखिएगा 29 नंबर, चंद्र ग्रहण होता है। देखिए चंद्र ग्रहण होता है एस ए एम, यानी शाम को, ठीक है। चंद्र ग्रहण देखिएगा रात को होगा। सूर्य ग्रहण कब होगा? एस एम ए, ठीक है, यानी कि समा, समा जला सूर्य में और चंद्र ग्रहण हुआ शाम को, यानी सन और मून के बीच जब अर्थ आ जाए यानी पृथ्वी आ जाए तो क्या होता है? चंद्र ग्रहण होता है, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल इसका सही रहेगा। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाए तो चंद्र ग्रहण होता है, और जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाए यानी कि एस एम ए, सन और अर्थ के बीच जब मून आ जाए तो क्या होता है? वह होता है चंद्र, सॉरी सूर्य ग्रहण। तो सूर्य ग्रहण कब होता है दोस्तों? सूर्य ग्रहण होता है समा, यानी S A M, sorry S M A, S M A यानी कि S for sun, A for earth और उसके बीच में आ गया मून। ठीक है भाई, तो याद रखिएगा ये सूर्य ग्रहण में ऐसी होती है जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। अगला देखिएगा, पृथ्वी की मतलब पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? तो पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? 57% यानी कि 57%। अगला सवाल, पृथ्वी की आयु ज्ञात की जाती है, तो पृथ्वी की आयु किससे ज्ञात की जाती है? यूरेनियम काल निर्धारण विधि द्वारा पृथ्वी की आयु ज्ञात की जाती है, जिसे बोलते हैं यूरेनियम डेंटिंग पद्धति के द्वारा। ठीक है, अगला, अश्व अक्षांश से संबंधित है, तो अश्व अक्षांश से क्या संबंधित है? याद रखिएगा ये संबंधित है 30 से 40 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश से संबंधित है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, ऐसा है क्वेश्चन, अश्व अक्षांश संबंधित है तो ये से नहीं है। अश्व अक्षांश किससे संबंधित है? 30 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश से संबंधित है अश्व अक्षांश। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाएं कितनी है? देखिएगा अक्षांश कितनी है 180 और देशांतर कितनी है 360। ठीक है, तो याद रखिएगा, यानी कि कौन सा ऑप्शन? ए ऑप्शन सही है। अगला और आखिरी क्वेश्चन, दो देशांतरों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो दो देशांतरों के बीच की दूरी को कहते हैं हम गोरे। ठीक है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिए। फिलहाल थैंक यू एंड बाय।